Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे टमाटर की सब्जी। कच्चे टमाटर की सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसमें थोड़ा खट्टापन होता है तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये रेसिपी को बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट रेसिपी आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। कच्चे टमाटर की सब्जी को बनाने के लिए हमें लेने होंगे 200 ग्राम कच्चे टमाटर, जिसे मैंने इन टुकड़ों में काट लिया है, पचफोरन, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट, सरसों की पेस्ट, हल्दी, नमक और मस्टर्ड ऑयल। सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करके कढ़ाई गरम कर लेंगे और गर्म होते ही हम इसमें two tablespoon mustard oil add करेंगे और फिर ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें पचफोरन डाल देंगे हाफ टेबल स्पून और फिर इसे मिक्स कर लेंगे और फ्राई करेंगे कुछ सेकंड के लिए। तो अब पचफोरन अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड करेंगे और फिर इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इसे एक मिनट तक इसी तरह से फ्राई करना है। एक मिनट के बाद हम इसमें सरसों का पेस्ट ऐड करेंगे और फिर से इन सब के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे। तो अब इसमें से तेल अलग होने लगी है। इसका मतलब है कि मसाले अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और साथ ही साथ स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे और सबके साथ मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ये कच्चे हरे हरे टमाटर डाल देंगे और फिर इन सब में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
अब इसे हम तीन चार मिनट तक कवर करके पकाएँगे और इसे बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। और गैस की फ्लेम हम एकदम मीडियम कर देंगे। तो अब पाँच मिनट हो गए हैं, इसे ओपन करते हैं। ये देखिए, ये टमाटर अच्छे से पक गई है और टमाटर पानी भी छोड़ दिया है। तो अब ये हमारा कच्चे टमाटर की सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। आप इसे पराठे, चपाती, चावल दाल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा यह रेसिपी अच्छा लगा हो तो अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस मुझसे शेयर कीजिए और वीडियो को LIKE कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए thank for watching. मिलते हैं हमें नेक्स्ट वीडियो पे। Take care, bye bye.